एक बार की बात है, एक छोटे से गाँव में जहाँ लोग अपने पुराने रिश्तों को गर्व से निभाते थे। वहाँ की रहने वाली एक लड़की का नाम था अन्विता। वह एक सुंदर लड़की थी जिसके चेहरे पर मुस्कान हमेशा खिली रहती थी। उसकी खूबसूरती को देखकर गाँव के लड़के उसके पीछे पागल हो जाते थे, पर उनके दिल का धड़कना सिर्फ एक ही लड़के के लिए होता था। उसने बगीचे में खेलने वाले राजू को देखा और वह उसके प्यार में पागल हो गई। राजू भी उसी गाँव का रहने वाला था, लेकिन उसका परिवार उसे गाँव की सीमा के बाहर की शिक्षा के लिए भेज दिया था। उसने वहाँ पढ़ाई की और अपनी पढ़ाई में सफलता हासिल कर ली, लेकिन उसका दिल हमेशा उस गाँव के दीवाने बचपन की यादों में रहता था। एक दिन जब राजू वहाँ वापस आया, उसने अन्विता को देखा। उसका दिल उसकी खूबसूरती के सामने धड़क उठा। वह प्यार में पड़ गया था, लेकिन उसे पता था कि उसका प्यार इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि उसके परिवार और अन्विता के परिवार के बीच एक पुरानी दुश्मनी थी। राजू ने अपने दोस्तों की मदद से अन्विता से बात की, लेकिन अन्विता भी उसके प्यार में घिरी थी। लेकिन उसे भी पता था कि उसके प्यार का सफ़र कठिन होगा। उन्होंने गाँव के पुराने चुपचापे को छोड़कर एक दूसरे के साथ समय बिताना शुरू कर दिया। वे चुपचाप से मिलते थे, उनकी बातों में प्यार छुपा होता था, लेकिन उनका खुशियों भरा सफ़र बहुत जल्दी काले अंधेरे में बदल गया। उनके परिवारों ने उनके प्यार को जान लिया और उन्हें अलग करने के लिए कठिनाइयाँ खड़ी कर दी। राजू और अन्विता का प्यार इतना मजबूत था कि वे अपने परिवारों के खिलाफ खड़े हो गए, लेकिन उनके परिवारों की जानिब यह स्थिति स्वीकारने की कोई इच्छा नहीं थी। एक रात जब चाँद ने अपनी रोशनी बिखेरी, राजू और अन्विता ने एक दूसरे के साथ बात की। उनका प्यार उन्हें मजबूत बनाता था, लेकिन वे जानते थे कि उनका प्यार कभी भी पूरा नहीं हो पाएगा। उनके परिवारों ने उन्हें दोनों से अलग कर दिया। राजू को अन्य गाँव में भेज दिया गया और अन्विता को उसके घर के बाहर कर दिया गया। कुछ दिन बीते, महीने बीते, लेकिन राजू और अन्विता का प्यार अब भी वहीं की वहीं था। उन्होंने अपने प्यार के लिए लड़ना नहीं छोड़ा। एक दिन जब रात का साया गाँव को ढकने लगा, राजू और अन्विता ने एक ठिकाने में मिलने का निश्चय कर लिया। वे एक दूसरे के साथ बातें करने लगे और अपने प्यार का इजहार करने का निर्णय किया। लेकिन उनकी प्यार भरी बातें सिर्फ आधी रात के दर्पण में दिखाई देती थी, क्योंकि उन्हें परिवारों का साया उन पर अब भी था। दिन गुजरते गए और राजू और अन्विता का प्यार अपने सिमटे हुए आदर्शों के साथ सिमट गया।
लेकिन उनका प्यार अब भी वही था, बस थोड़ा सा खिलखिलाहट कम हो गई। एक दिन क्या हुआ, एक दिन अन्विता की मृत्यु हो गई। उसके माता पिता ने उसे बहुत मारा और वह मर गई। और बाद में उसका भूत बनकर उसने अपने घर वालों को बहुत सताया। परंतु एक दिन राजू ने वहाँ आया और उसने एक यज्ञ करवाया और यज्ञ में उसने अन्विता से बातें की और इस कारण राजू ने भी खुदकुशी कर ली और वह भी एक आत्मा बन गया और दोनों ने खुशी खुशी अपना जीवन बिताने लग गए और उन्होंने अपने अपने घर वालों को काफ़ी सताया क्योंकि उन्होंने उनके प्यार को मिलने नहीं दिया था।